हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम इन्फोसिस को कवर करने वाले हैं, क्योंकि आज हो चुकी है 11 तारीख और कल है 12 तारीख। तो 12 तारीख को आने वाला है इसका क्यू थ्री का नंबर। अब देखिए, एक्सपर्टों ने सबको इसको टॉप पिक बना के रखा है। सबका बोलना ये है कि जितनी भी IT company है हमारे देश में, ठीक है, उनमें सबसे अच्छा जो रेवेन्यू है या जो नेट प्रॉफिट है वो इन्फोसिस निकालेगा, ठीक है। तो कुछ प्रीव्यू आ रहा है, अब वो हम प्रीव्यू के देखकर अनुमान भी लगा सकते हैं कि इन्फोसिस की क्या कंडीशन होगी, क्योंकि टीसीएस ने नंबर तो बहुत अच्छे दिए लेकिन कहीं-कहीं पर ग्रोथ कम रही, ओवर एक्सपेक्टेशन था दोस्तों मार्केट एनालिसिस और एक्सपर्टों का, जिसके कारण उसकी पिटाई हो गई थी और उसने कल मार्केट को भी काफ़ी ज़्यादा गिराया था। अब आज मार्केट को अगर हम देखें तो हल्की सी गिरावट के साथ सत्रह हज़ार आठ सौ तिरासी पर ट्रेड करा है। अब देखते हैं आगे मार्केट में क्या मोमेंटम आता है, क्या अपडेट आता है। जैसा भी आएगा जरूर हम आपको कवर करेंगे। तो फटाफट से वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए सबसे पहले इन्फोसिस का आज का परफॉर्मेंस देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्फोसिस की अगर मैं बात करूं तो आज एक पॉजिटिविटी के साथ ट्रेड करा है चौदह सौ इक्यासी रुपये पैंतीस पैसे पे। इसका जो प्रीवियस क्लोज था वो था दोस्तों चौदह सौ सत्तर रुपये के आसपास, सेम प्राइस के आसपास ओपन भी होता है। हाई लगाता है चौदह सौ चौरानवे और लो लगाता है चौदह सौ चौंसठ रुपये के आसपास। अब देखिए मोमेंटम इसमें इसीलिए एक पॉजिटिव देखने को मिल रहा है क्योंकि कल आने वाला है क्यू थ्री का नंबर और अपडेट जो है बहुत अच्छा यहाँ पर आते देखने को मिल रहा है। छः लाख इक्कीस करोड़ का मार्केट कैप है, सत्ताईस के आसपास का पी अर्निंग रेशियो है, दो परसेंट से ऊपर का डिविडेंड यील्ड भी है। बावन बिक का है, बावन बिक का लो देख सकते हैं। अब आप देख सकते हैं पाँच दिन में काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल देखने को मिल रहा है स्टॉक, एक महीने में काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है, छः महीने में जो तेज़ी थी वो पूरी अभी गिरावट की तरफ कन्वर्ट हो गई है। बाकी तो आपको पता ही है कि इन्फोसिस ने अपने शेयर होल्डर को भरपूर रिटर्न दिया है। लॉन्ग टर्म के नज़रिए से जो भी इन्फोसिस को देख रहा है वो बढ़िया देख रहा है। लॉन्ग टर्म के लिए जिसको भी इसको अपने पोर्टफोलियो में रखना है, जो भी इन्वेस्टर को वो रख सकता है। शॉर्ट टर्म में दोस्तों इन्फोसिस कुछ भी आप लोगों को देखे नहीं जाएगा, ये गलती बिल्कुल भी मत करिएगा, ठीक है। आप देखते हैं दोस्तों क्यू थ्री के ऊपर क्या-क्या प्रीव्यू आ रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों फाइनेंशियल एक्सप्रेस के साइट के ऊपर मैं लाया हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्यू थ्री का जो प्रीव्यू है उस पर बताया गया कि जो नेट प्रॉफिट है वो दस परसेंट से जंप कर सकता है, दस परसेंट से। अब ये दस परसेंट छोटी मोटी रकम नहीं होती है, इन्फोसिस के लिए बहुत बड़ी जंप है। अनुमान तो इन्होंने बोल दिया दस परसेंट रहेगा। Revenue growth, revenue growth demand को देखकर, जितनी भी डील हुई है उनको देखकर, जितने भी एक्विजिशन ही है उनको देखकर जो रेवेन्यू ग्रोथ है वो लगभग उन्नीस परसेंट देखने को मिल सकती है। मतलब तीन महीने में उन्नीस परसेंट का इसने रेवेन्यू जनरेट किया है, ऐसा हमें देखने को मिल सकता है। ये अनुमान है, अगर इससे कम आया तो पिटाई निश्चित होगी, अगर इससे अच्छा आ गया तो दोस्तों मज़ा आ जाएगी। इस चीज़ को थोड़ा ध्यान में रखिएगा। और ये अपडेट कब आया है, ये टाइम फ्रेम है दोस्तों कल का, ये अपडेट हमें कल का देखने को मिल रहा है। इसी प्रकार से और अपडेट है वो भी देखते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जी बिजनेस के साइट के ऊपर मैं आप लोगों को लाया हूँ और ये अपडेट भी कल का ही देखने को मिल रहा है। यहाँ पर बताया गया है दोस्तों कि नेट प्रॉफिट, एक शब्द भी बीच में यूज़ किया गया है लाइकली, मतलब यहाँ पर अनुमान लगाया जा रहा है, ठीक है, कि इन्फोसिस का जो रेवेन्यू मतलब जो नेट प्रॉफिट है, ठीक है, नेट प्रॉफिट जो है वो 9% बढ़ सकता है। हमने वहाँ पर नेट प्रॉफिट 10% देखा, यहाँ पर नेट प्रॉफिट 9% देख रहे हैं, ठीक है। और लगभग इसको रुपीस में देखें तो 6,580 करोड़ तक का हमें नेट प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। और रेवेन्यू गाइडेंस में दोस्तों रेवेन्यू जो रहेगा उसमें कोई भी चेंज नहीं होगा दोस्तों, इन्फोसिस का ये बताया गया है। क्योंकि यहाँ पर अगर हम देखें तो जो रेवेन्यू ग्रोथ है, ठीक है, वहाँ पर हमें 19% की देखने को मिल रही थी, लेकिन यहाँ पर 3.8% की देखने को मिल रही है। टोटल रेवेन्यू जो है 37,920 करोड़ के आसपास का यहाँ पर ये जनरेट करेगा, ठीक है। तो देखा जाए तो ये भी दोस्तों एक बहुत अच्छी रिसर्च रिपोर्ट हमें देखने को मिल रही है। अब वो चीज़ें सब तो हमें कल ही पता चलेगी मार्केट बंद होने के बाद, और उसका रिएक्शन हमें दोस्तों फ्राइडे के दिन देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए कुछ टारगेट आ रहे हैं वो भी देख लेते हैं इन्फोसिस के। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं द इकोनॉमिक टाइम की साइट के ऊपर मैं आप लोगों को लाया हूँ और मोतीलाल ओसवाल जी का बोलना है कि हमने टॉप पिक में 10 लार्ज कैप स्टॉक को रखे हैं जिनमें दोस्तों डबल डिजिट का हमें रिटर्न मिल सकता है। ये अपडेट हमें कल का ही देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो चलते हैं नीचे, सबसे पहले रिलायंस है, ठीक है, और रिलायंस का टारगेट भी बहुत अच्छा दिया है। फिर इन्फोसिस है और इन्फोसिस में साढ़े दस परसेंट का आपको एक पोटेंशियल टारगेट देखने को मिल रहा है लगभग सोलह सौ तीस रुपये का। इनका भी बोलना यही है कि जो इन्फोसिस ने डील की है वो बहुत अच्छी अच्छी डील की है, बड़ी-बड़ी कंपनियों को एक्वायर भी किया है और उसके साथ ही दोस्तों कंपनी आगे भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे सकती है, क्यू थ्री का नंबर भी बहुत अच्छा दिखा सकती है, साथ में बायबैक भी चल रहा है, मार्केट का भी सपोर्ट मिल सकता है, जिसके कारण स्टॉक दोस्तों सोलह सौ तीस रुपये तक आ सकता है। अगर ऐसा होता है तो भरपूर रिटर्न दोस्तों यहाँ पर शेयर होल्डर को मिलेगा। तो ज़रूर दोस्तों आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इन्फोसिस को अपनी इन्फोसिस को पूरा अपनी रेडार में रखकर चल सकते हैं। अब देखिए इन्फोसिस की कंडीशन तो हमें पता है कितनी अच्छी देखने को मिलती है। अब इसका टेक्निकल चार्ट एनालिसिस कर लेते हैं कि क्या सपोर्ट और क्या रिजेक्शन देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों इन्फोसिस का चार्ट ओपन किया है और डेली कैंडल मैंने लगाकर रखा है। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्फोसिस का सबसे पहले हमें सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहा है और वो सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहा है चौदह सौ, ठीक है। अब देखिए क्यू थ्री का नंबर अगर ख़राब आता है और भरपूर अगर इसकी पिटाई होती है, चौदह सौ का लेवल टूटता है, तो फिर कहाँ तक गिरावट आएगी दोस्तों किसी को नहीं पता, क्योंकि सीधा जो सपोर्ट लेवल है फिर साइकोलॉजी नंबर देखने को मिल रहा है जो है हज़ार रुपये का, ठीक है। बीच में एक लेवल है दोस्तों पंद्रह सौ रुपये का जो थोड़ा सा इन्फोसिस को संभाल सकता है और सबसे ऊपर देखने को मिल रहा है सोलह सौ का, क्योंकि दोस्तों काफ़ी दिन हो चुके हैं इन्फोसिस इन तीनों लेवल के बीच में ही ट्रेड कर रहा है। और मैं आप लोगों को यही बोलना चाहूँगा, देखिए इन्फोसिस अगर सोलह सौ के ऊपर निकल जाएगा ना, बहुत कंफर्टेबल जोन में आ जाएगा, ठीक है। और उसके साथ ही मान लीजिए कि पंद्रह सौ रुपये की रेंज में अब ये ट्रेड कराए और यहीं पर रुककर अगर वो एक अच्छा परफॉर्मेंस हमें दे देता है, साथ में क्यू थ्री का नंबर भी अच्छा निकाल लेता है, तो फिर एक अच्छा खासा धमाका हमें देखने को मिल सकता है। तो मैं आप लोगों को यही बोलूँगा, अभी ये रेंज में खरीदारी कर सकते हैं, ये रेंज में खरीदारी कर सकते हैं, ये रेंज में आएगा तो आपको खरीदारी करने का मौका नहीं मिलेगा, ठीक है। तो 1600, 1500, 1400 ये तीनों लेवल दोस्तों हमें इन्फोसिस के बहुत बढ़िया देखने को मिलते हैं। इसी प्रकार से अगर मैं वीकली चार्ट लगाता हूँ तो देखिए वीकली चार्ट पर हमें क्या देखने को मिल रहा है, वीकली चार्ट पे भी हमें यही देखने को मिल रहा है। कितने दिन से दोस्तों आपको देखने को मिल रहा होगा कि इन्फोसिस कितने दिन से अपना जो समय है एक ही लेवल पे बिता रहा है, यहाँ पर आप देख ही सकते हैं, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये लेवल और ये लेवल। ये लेवल कौन सा है, 1500 का, मतलब 1500 का जो मिड लेवल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और 2021 की जब शुरुआत हुई थी, जब 1250 रुपये का यहाँ पर सपोर्ट बना था, उसके बाद इन्फोसिस अभी तक 1250 रुपये के लेवल पे नहीं आया है। अगर वो इस लेवल पे आ जाता है तो करीबन दो साल के सबसे निचले प्राइस पे आ जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। उम्मीद तो बहुत अच्छी है कि क्यू थ्री का नंबर बहुत अच्छा दिखाएगा और जो टारगेट दे रहे हैं ब्रोकरेज हाउस वो भी दोस्तों इसी कॉन्फिडेंस से दे रहे हैं। तो आप लोगों को अगर इन्फोसिस को बाय भी करना है, ठीक है, तो आज का डेट तो आप रुक ही जाइए, कल का भी थोड़ा सा रुक जाइए, परसों से जो भी आपको मोमेंटम मिलेगा, क्यू थ्री का नंबर तो हमें कल पता ही चल जाएगा। देन उसके बाद परसों से, परसों मतलब दोस्तों फ्राइडे के दिन, फ्राइडे के दिन आप बढ़िया तरीके से इन्फोसिस में अपनी पोजीशन बना सकते हैं, अपना बढ़िया से एनालिसिस करके। जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो तो मैंने आप लोगों को बता ही दिए हैं कि इन्फोसिस किस किस प्रकार से कैसा कैसा मोमेंटम कर सकता है। अब सबकी जो निगाह है दोस्तों वो क्यू थ्री के नंबर के ऊपर है। क्यू थ्री का नंबर अच्छा आ जाता है तो मज़ा सबको आ जाएगी। खैर आगे जो भी अपडेट आएगा हम जरूर हमको आपको कवर तो करेंगे। तो फटाफट से हमारे इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो थैंक यू दोस्तों।